दोस्तों आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि जो हमारा नाइन वाट का Led Bulb होता है उसके लिए हम एक ड्राइवर कैसे बनाएं। और दोस्तों हम एकदम Led Bulb को अच्छे से दोस्तों आज फिटिंग करके आपको बताएंगे कि कैसे कैसे Led Bulb को तैयार किया जाता है। और दोस्तों बहुत ही सस्ते प्राइस में हम आज तैयार करेंगे इस Led Bulb को। तो दोस्तों मेरे पास एक एम सी पी सी बी है, यहाँ पर नाइन वाट का एम सी पी सी बी देख सकते हैं दोस्तों कि हमारे पास नाइन वाट का एम सी पी सी बी है। और दोस्तों एक हम पी एफ कैपेसिटर लिए हैं। और दोस्तों पी एफ कैपेसिटर जो है दोस्तों ये चार एक सौ पचपन जी और चार सौ पचास वोल्ट। यहाँ पर दोस्तों इसका वैल्यू आप देख सकते हैं एक सौ पचपन जे चार सौ पचास वोल्ट का पी एफ कैपेसिटर है। और दोस्तों ये हमारे पास एक अल्फा डी ओ बी है और अल्फा डी ओ बी का दोस्तों कुछ भाग हमारा यहाँ पर है। दोस्तों आप एक नॉर्मल डी ओ बी भी ले सकते हैं। तो दोस्तों अल्फा डी ओ बी में हमारा यहाँ पर कैपेसिटर जो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं चार सौ पचास वोल्ट और टू पॉइंट टू में हो। और दोस्तों जो अल्फा डी ओ बी होता है इसमें एक ब्रिज रेक्टिफायर लगा रहता है। यहाँ पर दोस्तों अगर आप देखेंगे तो इसमें हमारा एक प्लस दिया रहता है, यहाँ पर माइनस। यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों कि एक हमारा प्लस दिया है और एक माइनस। यहाँ पर देख सकते हैं कि दोस्तों ये वाला हमारा भाग प्लस है और यहाँ माइनस। और दोस्तों जो प्लस और माइनस दिया है यह हमारा डीसी भाग होता है और जो इधर का हमारा होता है दोस्तों ये हमारा एसी भाग होता है। तो दोस्तों जो हमारा डीसी भाग होता है यहाँ पर आप देख सकते हैं जो प्लस है एक ब्रिज रेक्टिफायर का जो प्लस है एक कैपेसिटर के प्लस पॉइंट पर आया है और जो इस दोस्तों इसका माइनस पॉइंट है एक कैपेसिटर के माइनस पॉइंट पर आया है। और इधर का भाग दोस्तों हमारा एसी है। तो दोस्तों ड्राइवर सर्किट हमारा इसी से बनेगा। और जो हमारा नाइन वाट का दोस्तों यहाँ पर एम सी पी सी बी है इसको अच्छे से जलाएगा। तो चलिए दोस्तों इसको हम बनाते हैं और आपको बताते हैं कैसे कैसे इसको बनाना है। तो सबसे पहले दोस्तों इसका जो कैप है यहाँ पर हम ओपन कर लेते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों। और दोस्तों इसमें दो स्क्रू लगाए तो दोनों स्क्रू को दोस्तों यहाँ से हमको खोलना है और जो इसका दोस्तों जो हीटसिंक प्लेट है इसको बाहर निकाल लेना है। चलिए दोस्तों इसको बाहर निकाल लेते हैं पेचकस की ज़्यादा से, यहाँ पर देख सकते हैं। और जो दोस्तों जो नाइन वाट का हमारा बल्ब है इसमें इन दोनों स्क्रू से दोस्तों हम इसको अच्छे से टाइट कर देंगे। तो चलिए दोस्तों इसको भी हम जो हमारा नाइन वाट का बल्ब है इसको भी हम लगा लेते हैं इसमें। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से हमने हीट सिंक प्लेट में जो हमारा नाइन वाट का Led Bulb है इसको अच्छे से दोस्तों दोनों स्क्रू से टाइट कर लिया हूँ। अब दोस्तों इसमें से हमको दो वायर निकालने, यानी कि जो हमारा एम सी पी सी बी का यहाँ पर देखते देख जो दोस्तों हमारा एम सी पी सी बी का प्लस पॉइंट है इस पे से एक वायर निकालेंगे और जो एम सी पी सी बी का माइनस है इस पे से। तो इसके लिए दोस्तों हमको दो वायर की ज़रूरत पड़ेगी। और दोस्तों दो वायर यहाँ पर हम दोस्तों आपको दिखाते हैं कि यहाँ पर एक हम ब्लैक वायर लिए हैं और एक वाइट वायर। चलिए दोस्तों इसको अच्छे से सोल्डरिंग इसमें कर देते हैं। दोस्तों जो हमारा वाइट वाला वायर है इसको हम एम सी पी सी बी के प्लस पर और जो हमारा ब्लैक वाला है इसको एम सी पी सी बी के माइनस पॉइंट पर सोल्डरिंग करेंगे।
तो चलिए दोस्तों इसको हम अच्छे से यहाँ पर सोल्डरिंग कर लेते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से हमने दोनों वायर को सोल्डरिंग कर लिया हूँ, यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों। तो चलिए दोस्तों इसको जो हमारा यहाँ पर एक होल बना है इसको कुछ इस प्रकार से दोस्तों अंदर डालना है यहाँ पर। तो देख सकते हैं दोस्तों हमारा यह बनकर कंप्लीट हो गया है। अब दोस्तों जो ये दोनों वायर है ये हमको कैपेसिटर के प्लस पर, यानी कि दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं हमारा माइनस का सिंबल बना है। तो दोस्तों यहाँ पर आपको दिखाते हैं थोड़ा वीडियो को जूम करके। यहाँ पर देखिए दोस्तों, जो दोस्तों हमारा यहाँ पर देख सकते हैं, यानी कि दोस्तों जो हमारा माइनस का सिंबल इधर बना है दोस्तों, ये हमारा माइनस पॉइंट है। और दोस्तों जो इधर का हमारा है ये हमारा प्लस पॉइंट है, प्लस दोस्तों इधर का माइनस। तो जो M C P C B का दोस्तों प्लस पॉइंट है कैपेसिटर के प्लस पर, और जो M C P C B का माइनस पॉइंट है उसको माइनस पे सोल्डरिंग करना है। तो चलिए दोस्तों इसको भी हम अच्छे से सोल्डरिंग कर लेते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से हमने यहाँ पर सोल्डरिंग कर लिया हूँ। जो दोस्तों M C P C B का प्लस पॉइंट है यहाँ पर कैपेसिटर के प्लस पर, अब जो दोस्तों M C P C B का माइनस पॉइंट है यानी ब्लैक वाला वायर कैपेसिटर के माइनस पर यहाँ पर सोल्डरिंग कर लिया हूँ। अब दोस्तों जो हमारा पी एफ कैपेसिटर है और दोस्तों जो हमारा एसी वाला सेक्शन है यहाँ पर, यानी कि दोस्तों जो हमारा एसी वाला भाग है यहाँ पर, उसको हम यहाँ पर पी एफ कैपेसिटर लगाएंगे। यानी कि दोस्तों इसमें कोई भी प्लस माइनस नहीं रहता है। तो आप दोस्तों किसी भी एक वायर को यहाँ पर सोल्डरिंग करना है। तो चलिए दोस्तों पी एफ कैपेसिटर को भी हम सोल्डरिंग आयरन से सोल्ड कर लेते हैं। तो जैसे दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं कि हमने पी एफ कैपेसिटर को भी सोल्डरिंग कर लिया हूँ। और यहाँ पर दोस्तों हमने एक प्लग लिया है, यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों कि हमने एक प्लग लिया है। और दोस्तों जो हमारा यहाँ पर एलईडी बल्ब का दोस्तों जो है इसके होल में यहाँ पर डालेंगे। यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों कि इस, कुछ इस प्रकार से इसको हम यहाँ पर अच्छे से इसको अंदर डाल देंगे। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों ये हमारा अच्छे से आज आ चुका है। और यहाँ पर हम एक गांठ लगाएंगे ताकि दोस्तों जो हमारा वायर है वो बाहर ना निकले। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों हमारा लगकर कंप्लीट हो गया है। अब दोस्तों जो हम एसी वायर देंगे, यानी कि जो हमारा घर का सप्लाई आता है 220 वोल्ट, एक हम कैपेसिटर पर देंगे, यानी जो हमारा पीएफ कैपेसिटर है, और जो दोस्तों एक ब्रिज रेक्टिफायर है उस पर देंगे। तो चलिए दोस्तों इसको भी आपको दिखाते हैं। तो यहाँ पर जैसे दोस्तों आप देख सकते हैं कि जो हमारा पीएफ कैपेसिटर है, एक हम पीएफ कैपेसिटर पर लगाएंगे यहाँ पर कुछ इस प्रकार से दोस्तों। और दोस्तों जो हमारा एक ब्रिज रेक्टिफायर है यहाँ पर लगाएंगे, जो हमारा ब्रिज रेक्टिफायर का वायर है यहाँ। तो देख सकते हैं दोस्तों कुछ इस प्रकार से हमने यहाँ पर सोल्डरिंग कर लिया हूँ इस दोनों वायर को, यहाँ पर आप देख सकते हैं। अब दोस्तों जो हमारा ये ड्राइवर बनकर कंप्लीट हो चुका है।
तो चलिए दोस्तों इसको हम अंदर लगा लेते हैं। कुछ इस प्रकार से दोस्तों आप देख सकते हैं कि अंदर इसको लगाते हैं। दोस्तों अंदर डालने से पहले इस पर हम थोड़ा सा टेप लगाएंगे ताकि जो दोस्तों हमारा यहाँ पर एल्युमिनियम वाला दोस्तों प्लेट है वो दोस्तों उसमें अगर टच हो जाएगा तो जो हमारा दोस्तों ड्राइवर सर्किट बना है वो शॉर्ट हो सकता है। तो इसलिए दोस्तों आपको टेप लगाना ज़रूरी है, नहीं तो दोस्तों ये शॉर्ट सर्किट हो सकता है। दोस्तों आप हल थोड़ा सा दोस्तों यहाँ पर टेप को लगा दें। तो कुछ इस कुछ इस प्रकार से दोस्तों हमने टेप को लगा दिया हूँ। अब यहाँ पर ड्राइवर जो हमारा सर्किट है वो अंदर अच्छे से दोस्तों बैठ जाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों कुछ इस प्रकार से हमने बैठा दिया है। अब जो हमारा दोस्तों हीटसिंक प्लेट है इसको भी अंदर लगा लेते हैं। तो देखिए दोस्तों ये हमने कुछ इस प्रकार से अच्छे से इसको बैठा लिया हूँ। अब दोस्तों जो इसका कवर है इसको भी हम लगा लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों ये हमारा बनकर कंप्लीट हो गया है। अब दोस्तों इसको टेस्ट करते हैं कि वाकई में दोस्तों ये हमारा काम करता है कि नहीं। तो इसके लिए दोस्तों एक हम बोर्ड लेते हैं, जो हमारा दोस्तों बोर्ड है, और दोस्तों इस बोर्ड को हम लगाते हैं। यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं कि हमारा ये बोर्ड है और दोस्तों मल्टीमीटर से हम आपको वोल्टेज भी चेक करके दिखा देते हैं। यहाँ पर हम एसी के रेंज में सात सौ पचास पर रखे हैं और यहाँ पर दोस्तों वोल्टेज भी आपको चेक करके दिखा देते हैं कि हमारा वोल्टेज कितना आ रहा है। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एक सौ बीस के लगभग हमारा वोल्टेज आ रहा है, जो हमारा एसी वोल्ट है। यहाँ पर देख सकते हैं मल्टीमीटर को हम एसी के रेंज में सेट किए हैं। तो चलिए दोस्तों इसको लगाते हैं और आपको दिखाते हैं कि वाकई में दोस्तों ये हमारा ड्राइवर सर्किट काम करता है कि नहीं। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों जैसे हमने इसको लगा दिया और यहाँ पर देखिए हमारा अच्छे से दोस्तों ये बल्ब ग्लो कर रहा है। यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों बहुत ही बढ़िया से दोस्तों ये हमारा बल्ब ग्लो कर रहा है, यहाँ पर देख सकते हैं। तो दोस्तों आप घर पर ही एक छोटा सा ऐसा ड्राइवर बना सकते हैं दोस्तों। आप दोस्तों दस रुपये पंद्रह रुपये दोस्तों आपका लगेगा, आप घर पर ही दोस्तों बना सकते हैं। तो दोस्तों आपको बता देते हैं कि जो हमारा एम सी पी सी भी है दोस्तों, आपको मार्केट में यानी इलेक्ट्रॉनिक के शॉप पर दोस्तों ये लगभग में आपको दस से पंद्रह रुपये की मिल जाएगी। और दोस्तों जो हमारा अल्फा डियो भी दोस्तों आपके घर में भी ख़राब होगा तो आप ले सकते हैं। तो दोस्तों आप पंद्रह से बीस रुपये खर्च करके आप घर पर ही एक छोटा सा Led Bulb बना सकते हैं। और दोस्तों बहुत ही बढ़िया Led Bulb हमारा यह ग्लो कर रहा है। तो दोस्तों I hope दोस्तों कि आपको ये वीडियो समझ में आ गई होगी। अगर दोस्तों वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक कर देना और दोस्तों चैनल पर चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम। आपका दिन शुभ हो दोस्तों, आप अच्छे रहें, खुश रहें।